बिषनाए गारार जैसे हम हमेशा पीस में रहना चाहते हैं बट कुछ ऐसे प्रिशान लोग होते हैं जो आप की पीस को disrupt करने की कोशिश करते हैं तो उस सिस्क्विशन में क्या करें? आप कह रहे हो कि आप तो पीसफ्ट रहना चाहते हो लेकिन अगर आपके आस पास में कुछ ऐसे लोग है जो बिल्कुल भी पीसफुल नहीं है तो क्या करे इसका मतलब क्या है कि आप उन लोगों से पीछा नहीं छुड़ा सकते हो अगर छुड़ा सकते होते तो यह क्वेशन नहीं पूछते है मतलब कि वो लोग या तो आपके घर में है या आपके परोस में है या आपके आफिस में है सुसाइटी में है कहीं पर भी है तो अगर आप सुसाइटी की बात कर रहे हो तो जितना हो सके ऐसे लोगों से दूर रहो जैसे अगर आपको पता है कि कोई गली का कुटा है जो पागल हो गया है और सब को काट रहा है तो क्या करोगे उससे जा करके लड़ोगे उससे दूर रहोगे पिर भी वो forcefully मतलब बुराई आया है ऐसे बोलते हैं कि जूंड में आती है अब मान लेते हैं कि वो इनसान अकेला नहीं है उसके साथ में कुछ और भी लोग है जिनका motive है आपको तंग करना आपको परिशान करना आप जैसे ही resist करते हो या उनको कुछ कहते हो तो वो और आपसे लड़ते हैं मतलब कि वो आपको उकसा रहे हैं आप कुछ कहो या कुछ करो और वो सारे जुण में आ करके आपके ओपर अटाक करते हैं अब एसे में क्या किया जाए practical solution ये है कि या तो अपना एक जुण बनाओ theoretical बाते नहीं करेंगे practical करेंगे क्योंकि theoretical बाते क्या होती है अरे अगर आपके आस पास में कोई भी अशान्त है उससे कोई फर्थ नहीं पड़ता है आप अपने आप को शान्त रखिए तो दुनिया आपको बेवकूफ समझती है तो मैंने क्या कहा है अपने कई सेशन्स में ये निट बी as powerful as possible as powerful as you can not to dominate others but to defend yourself बनाना ही पड़ेगा ये दुनिया ही ऐसी है this is called survival of the fittest मतलब ये क्या है अगर आप ध्यान से देखोगे ये पावर गेम है और ये आज से नहीं चल रही है सदियों से चल रही है और सिर्फ इंसानों में नहीं जानवरों में भी है जानवरों में अगर आप ध्यान से देखोगे जैसे कोई शेर है चीता है तो सबकी अपने अपनी territories होती है तो किसी एक की territory में अगर कोई और आजाता है तो उनके बीच में लड़ाई होती है और फिस दुनों में से एक अपनी हार मान लेता है और वो वहाँ से चला जाता है और वो territory फिर दूसरे की हो जाती है तो यह जानवरों में भी है इसको power dynamics बोलते है तो अब क्या किया जाए practical solution, कोई theoretical बाते नहीं क्योंकि अगर कोई सामने से आपको गाली दे रहा है और मैं कह रहा हूँ कि बई शांत रहो, तो तब तक शांत रहो चलो आपको गाली दे रहा है, आप शांत रह सकते हो ठीक है, आपकी मा को गाली दे रहा है शांत रहोगे, बाप को गाली दे रहा है शांत रहोगे क्या भगवान गीता में यही सिखाया गया है क्या भगवान क्रिशन अर्जुन को ये सलादे रहे है कि बेटा एक काम कर सामने न लड़ाई हो जाएगी उसमें कुछ पढ़ा नहीं है एक काम कर छोड़ करके भाग जा ये सलादे रहे है या वहाँ पर उसको सिखा रहे हैं कि तुम्हारा कर्म है धर्म है अगर सामने वाला शान्त है और शान्ती नहीं चाहता है और उसके लिए एंड रिजॉट है लड़ना ही पड़ेगा तो लड़ाई के लिए तयार रहो अब लड़ने के क्या तरीके हैं एक है कि अगर सामने एक ग्रूप है जिसके एक पर्टिकुलर लेवल की पावर है या माल स्वांता है मेरा बाप कौन है अरे मुझे चोड़ तु जानता है तरह बाप कौन है ऐसे लोगों आसी बात करनी होती है तो यहां पे हर कोई हवामें है हर किसी को ऐसा लगता है कि मेर से ओपर तु कोई है नहीं तो नंबर एक कभी किसी से फाल-तू में उल्जो मत जरूरत पढ़े तो चुपचाब हाथ जोड़ करके वहां से निकल जाओ उस इंसान से दूर रहो लेकिन अगर कभी सामने वाला इंसान आपके ओपर unnecessary हावी हो रहा है और जरुबत से ज़ादा आपका torture कर रहा है mental, physical तो आपको पता होना चाहिए कि अपने आपको सो रहे हो लेकिन आपके गले के ओपर तलवार लटक रही है और मैं कहता हूँ इस सबसे क्या फर्क पड़ता है शरीन मरता है आत्मा नहीं मरती है तुम एक शानत आत्मा हो क्यों परिशान हो रहे हो सुखी रहो ये सब क्या है एक तरह से हिपनोटाइस करना हो गया बेवकूब बनाना हो गया आपको प्रैक्टिकल कुछ भी नहीं है इसके अंदर तो जब जरुवत हो यानि जब अती हो जाए तो वहाँ पर सीखो साम, दाम, दंड, भेद, चारक के नीती देखो महाभारत में जब ऐसा कोई मौका आता था तो भगवान कृष्ण किस तरीके से लड़ते थे ये सीखो क्योंकि ये कहीं सिखाते नहीं है स्कूल में, कॉलेज में, घर पे लड़ता सिखाते हैं आपको लड़ता मतलब फिजिकल ही नहीं वो तो फिर भी एक बार को सिखा देंगे साइकलोजिकली कैसे लड़ते हैं कैसे सोच समझ के उसका जो बार है उससे खुद को बचाते हैं और उसके उपर पलट करके इस तरीके से बार करते हैं कि लीगली आप कुछ भी गलत ना कर बैठो नहीं तो अपने ही नुकसान कर बैठोगे In other words, सामने वाले ना आपको भढ़गाया और आप गए आपने पत्थर उठाया ले आगे उसके सर पे मार दिया गुस्से में उसके बाद में पूरी जिंदगी जेल में बैठे हुए हो क्या फाइदा हुआ, नुकसान किसका हुआ उसको तो कुछ देर का दर्द हुआ, उसके बाद में राम नाम सत्य है बट आपको तो पुरी जिंदगी भर का काम हो गया इस केस में ये सोचे कि जितना वो फोर्स लगा रहा रहा न, छे फिजिकली उससे थोड़ा आदिक लगाओ, बट उसको भी नुकसानों है और वो समझे कि पावरफुल है ये गलती कभी मत करो, अगर वो फिजिकल फोर्स लगा रहा है तो आप साइकलोजिकल फोर्स लगाओ अब मैं आपको एक बहुत मज़िदार बात बता रहा हूँ हर इंसान की कोई न कोई कमजोरी होती है उसको बोलते हैं दुखती हुई नस वो समझना होता है तो इतने बिजी मत हो जाओ ये सोचने में कि वो मेरा क्या बिगाड सकता है नहीं तो आप कहां चले जाओगे आप fear की एक ऐसी cycle में trap हो जाओगे जिसको anxiety कहते हैं आप बैटे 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 बस यही सोचते रहोगे कि अभी दो उसने ये किया है अब कल ये ना हो जाए परसो ये ना हो जाए अच्छा वो ये ना कर दे वो ना कर दे बहार में गया वो क्या करता है क्या नहीं करता आप ये देखो आप क्या कर सकते हो तो सामने वाले की दुखती हुई नस को समझो पकड़ो और उसको थोड़ा सा दबाओ ज्यादा भी मत दबाना ये mind game होता है बहार जो है वो आप बाद में जीतते हो बाद में हारते हो किसी भी रड़ाई है पहले आप अपने mind के अंदर हारते हो और जीतते हो तो mind में कैसे जीतते हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ अपना ध्यान यहां से हटा दो कि उसका अगला move क्या होने वाला है बलकि अगर predict करना ही है तो maximum अगले move तक उसका predict करो उसके आगे मत करो क्योंकि आपको पता ही नहीं कि वो क्या सोच रहा है आप यह समझो अगर मैंने यह किया तो उसका अगला move क्या होगा बस यहां तक और उसमें भी आपको clarity होनी चाहिए कि 90% possibility यह होगा 10% यह होगा तो आपने calculated risk लिया तो इस तरह से अराम से कुल काम थंडे दिमाग से आगे भढ़ना होता है जब लड़ाई का वक्त आता है और level को अराम अराम से भढ़ना होता है तो आपको लड़ना सीखना होगा यह कौन सिखाएगा आपको क्योंकि अगर कोई ऐसा इंसान सिखाएगा जो खुद लड़ाखू है वो तो बेवोकुफो की तरह आपको लड़ना सिखाएगा वो क्या सिखाएगा दो कौडी की हरकत है यानि कि गाली गलोच मारना पीटना इस सबसे कुछ नहीं होता इसमें तो आप खुद ही फसोगे आपने मार बिटाई शुरू करी सामने वाले ने शुरू करी उसके बाद में गल्टी से कुछ हो गया कौन फसेगा वो भी फसेगा आप भी फसोगे तो ऐसे काम करना ही क्यो है तो मैं उसकी बात ही नहीं कर रहा मलना मैं फिजिकल की तो बात ही नहीं कर रहा मैं तो साइकलाजिकल की बात कर रहा हूँ अगर आपके आफिस में कोई है और वो आपको बहुत तंग कर रहा है तो देरा वेज आफ डिलिंग विट याट पर्टिकलर सिचुएशन जिससे के साप भी मरेगा और लाठी भी नहीं तूटेगी यानि किसी को पता भी नहीं लगेगा कि वो आपने किया लेकिन कुछ ऐसा कर दिया कि उसके बाद में वो इनसान पच्टाएगा लेकिन ये स्टेप तब उठाना है जब सामने से आपको समझ आ जाए कि अब मेरी जो लिमिट है बियर करने की वो क्रॉस हो चुकी है हाँ अगर अब इन टैक्टिक्स को आप यूज कर रहे हो अपने फाइदे के लिए वो गलत है सर्व वो गलत नहीं है वो बहुत गलत है क्यों मैं बता देता हूँ क्यों पर एक्जामपल यह जो मैंने आपको बोला कि इस तरीके से कुछ किया जा सकता है अब आप कहते हो यार आइडिया तो बढ़िया है क्योंकि मेरे उपर जो बंदा बैठा है अगर उसको हटा देता हूँ तो उसकी सीट मेरे को मिल जाएगी मेरी सैलरी इतनी है वो बढ़ करके इतनी हो जाएगी तो यह तो बहुत बढ़ी आइडिया है चलो उसको हटाता हूँ अपने रास्ते में से अगर ऐसे आप बन गए तो अब आप अंदर से करप्ट हो गए अब आपका दिमाग ऐसे ही चलेगा और जिसका दिमाग ऐसे चलेगा यानि अपने आपको डिफेंड करने के लिए नहीं चलेगा अटाक करने के लिए चलेगा वो इंसान जिंदगी में कभी तरक्की नहीं कर सकता और अगर तरक्की कर भी लेगा बाहर अंदर से उसको कभी मन की शांती नहीं मिल सकती उसको पता ही नहीं होगा कि मन की शांती होती क्या है देखो लाइफ का ultimate goal क्या होना चाहिए कि आपको किसी तरीके से by hook और by crook थोड़ी से और success मिल जाए थोड़ा सा पैसा मिल जाए ये important है ये long term में मन की शांती मिल जाए चाहिए पैसा थोड़ा कम हो क्या जादा important है मन की शांती कैसे मिलती है और मन अशांत कब होता है जब भी आप कुछ गलत करते हो तो चाहिए दुनिया को नहीं पता है आपको तो पता है ना तो मन अशांत हो गया इसको कहते है करम फल लोग समझते हैं ये करम फल क्या होता है करम का फल immediate होता है बात में थोड़ी ना होता है जहां आपने किसी के साथ में कुछ भी unfair किया कुछ भी गलत किया आप गलत हो गए और जो गलत हो गया वो दुखी हो गया जितना गलत हो गया उतना ही दुखी हो गया सिंपल सा रूल है और जो अंदर से जितना सही है वो उतना ही सुखी है For example, मेरी फितरत बन गई आप लोगों को बेवकुब बना करके किसी तरीके से पैसा कमानेगी तो भार से मैं अपने आपको जैसा मर्जी दिखाता रहूँ कि अंदर से मैं कभी भी सुखी रह सकता हूँ और अगर अंदर से मेरी नियत साफ है और अगर आप लोग मेरे बारे में कुछ उल्टा भी बोल रही हूँ तो क्या मैं दुखी होँगा क्योंकि मुझे पता है न मेरी नियत साफ है तो नियत बहुत बड़ी चीज होती है जिन्दगी में अपनी नियत हमेशे साफ रखो तो अगर जो भी मैंने अभी तक कहा उसको में को समप करना हो अपने मन को शान्त रखने के लिए तो वो क्या है कि इस दुनिया में यू के नाट आफोर्ड टू बी वीक जो कमजोर होगा ये दुनिया उसको इस तरीके से तंग करेगी कि वो इंसान की जो हालत है वो बच से बत्तर होती चली जाएगी यानि कि अगर आप मेंटली कमजोर हो तो बाहर के लोग तो छोड़ो आपके अपने घर वाले ही आपको नहीं छोड़ेंगे मेरी पात ध्यान से सुन ले न सुनने में थोड़ी सी अलग है वो जो आप मॉरल साइंस की बुक्स में पढ़ते हो क्योंकि वहाँ पर बहुत ही लीनियर तरीके से कुछ बताया जाता है अगर आप अपने मावाब की सेवा कर रहे हो तो आप अच्छे बेटे हो नहीं कर रहे हो तो बुरे बेटे हो अच्छा अगर मावाब किसी बात को ले करके बार बार आपको बोलते चले जा रहे, बोलते चले जा रहे, बोलते चले जा रहे, उसको सुन करके, आपका जो mental balance है, वो खराब हो रहा है, तो कौनसा वो point आएगा जब जा करके, आपको पलट करके जवाब देना है, और क्या देना है, नहीं देना है, In fact, अगर आप महाबारत को ध्यान से समझोगे भगवत गीता को ध्यान से समझोगे तो लड़ाई कभी भी दूसरों से नहीं होती है अपनों से होती है अरजुन इतना ज़्यादा कन्फ्यूज नहीं था उसको भगवान कृशन ने जान करके कन्फ्यूज किया नहीं तो ज़रूरत नहीं थी भगवान कृशन अरजुन को ये भी बोल सकते थे कि भई यहाँ पर तुम लड़ने के लिए हो लड़ो अपना क्या फाल तुम की बाते कर रहे हो भगवान ने क्या किया रत को ले जा करके सामने बीच में खड़ा कर दिया और का ये देखो ये सारे तुम्हारे अपने हैं जिनको तुम्हें मारना है उसके हाथ काम गए जिन्दगी में जो सबसे बड़ी लड़ाईया होंगी ना आपकी वो अपनों से होगी दूसरों को तो छोड़ी दो अपने पड़ोसियों को तो आप हैंडल कर लोगे आफिस में जो लोगे उनको तो हैंडल कर लोगे अपनी वाइफ से कैसे डील करोगे अपने पेरेंट्स से कैसे डील करोगे बच्चों से कैसे डील करोगे ये सबसे बड़ी लड़ाईया है लाइफ की तो यहां भी सीखना पड़ेगा कि कौन सा वो point होता है जहां पर जा करके आपको पलट करके जवाब देना होता है या एक stand लेना होता है और कहां पर हलके फलके तरीके से आया गया करना होता है दोनों जरूरी depending upon the situation और मज़िगी बात क्या है जो मैंने देखा है जहां तक मैंने observe किया है मुझे देख करके अजीब भी लगता है कई बार मैंने देखा है कि ऐसी बहुत बड़ी-बड़ी बाते हो जाती है घरों में जहां पर एक्चुल में लड़ाई होनी चाहिए लेकिन वहाँ पर कोई लड़ाई नहीं होती है सब अपने मन में रखके बैठे होते है और छोटी-छोटी बाते होती है जहां पर कोई लड़ाई होनी ही नहीं चाहिए वहाँ पर लड़ रहे है मतलब exact उसका opposite हो रहा है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ मैं कहा रहा हूँ छोटी-मुटी कुई भी चीज है उसको आया गया कर दो कुछ बड़ा है तो अपने आपको तयार कर लो लड़ने के लिए अपने प्लाँ प्लाँ आए रहा हो प्लाँ वहां । झाहिए